सांसदों के साथ मंथन के बाद BJP आला कमान ने सभी सांसदों को काम सौंप दिया। इसके अलावा मायावती ने ओबीसी कोटे को लेकर BJP पर आरोप लगाया। इसी पर BJP सांसद Sanghmitra Maurya ने कहा कि BJP सब तरह का सम्मेलन करती है, किसी एक वर्ग के लिए नहीं बल्कि सभी वर्गों का ध्यान रखती है। सांसद Sanghmitra Maurya से बातचीत की हमारी संवाददाता ममता चतुर्वेदी ने, देखिए।
उत्तर प्रदेश में जैसे जैसे नजदीक आ रहा है वैसे वैसे राजनीतिक तौर पर हलचल बढ़ गई है। इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं भारतीय जनता पार्टी से लोकसभा सांसद Sanghmitra Maurya जी। इनसे बात करते हैं। जेपी नड्डा की तरफ से दो दिन तक मंथन चला। अगर इस मंथन की बात करें तो क्या कुछ राह निकला कि ताकि यूपी में जो विधानसभा चुनाव होने वाला है उसमें BJP ज्यादा से ज्यादा सीटों को पा सके?
मंथन भारतीय जनता पार्टी में जो होता है किसी एक विशेष राज्य के लिए नहीं होता है, पूरे देश के लिए, पूरे राष्ट्र के लिए होता है। और जो भी मंथन हुआ वो राष्ट्र पर मंथन हुआ। अब वो अलग की बात है कि अभी चुनाव नज़दीक है तो हम उसे उत्तर प्रदेश से जोड़ लें, लेकिन वहाँ पर जो भी चर्चाएं हुई, चाहे वो गरीब कल्याण योजना के माध्यम से राशन हर व्यक्ति को पहुँचे वो हो, या हर व्यक्ति को वैक्सीन लगे, या हम आगे किस तरह से कार्यों को करेंगे, इन सब चीज़ों पे चर्चा हुई तो वो राष्ट्रीय स्तर की बातें थी। और निश्चित तौर पे भारतीय जनता पार्टी चुनावी मुद्दे को लेकर के या चुनाव उस राज्य में है तो ऐसा कुछ नहीं करती है कि उसी एक राज्य पर फोकस करे।
इसके अलावा जिस तरीके से ओबीसी को मेडिकल में कोटा दिया गया है उसको लेकर मायावती एक तरीके से बैकफुट पर है और उन्होंने तंज कसते हुए कहा है कि सरकार का ये जो फैसला है वो सियासी है क्योंकि उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव।
ये लाभ जिन पिछड़े वर्ग के बच्चों को ये मिलेगा, ये कितना लाभप्रद है ये शायद वो बच्चे ही जान पाएंगे जो लगातार 2012 से भटक रहे हैं और इधर-उधर चक्कर काट रहे थे, और अभी लगातार सब पे एक तलवार लटक रही थी कि हम सबका अगर आरक्षण खत्म हो गया तो हम सब कहाँ जाएंगे। आज उस पर जब कल आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने लगातार तमाम ग्रुप के लोगों ने, संस्था के लोगों ने मिला, पिछड़े वर्ग के तमाम नेता भी जाकर के मिले। हम इस वक्त पिछड़ा वर्ग कल्याण समिति में मेंबर होने के नाते हमारी तरफ से भी गया पत्र हम लोगों के चेयरमैन साहब की तरफ से, और हर संस्था के लोगों ने अपने अपने माध्यम से इस कोटे को बहाली के लिए निवेदन किया और प्रधानमंत्री जी ने उसे स्वीकृति दी। तो हमें लगता है इस पे सबको खुश होना चाहिए।
इसके अलावा देखा जाए तो जिस तरीके से सपा अब ब्राह्मण सम्मेलन करने जा रही है, उससे पहले बसपा की तरफ से हो गया है, BJP पिछड़ा सम्मेलन, पिछड़ा वर्ग के लिए सम्मेलन करने जा रही है। आपको क्या लगता है कि अब जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहा है वैसे वैसे चाहे ब्राह्मण हो, पिछड़ा वर्ग हो, सबको साधने की कोशिश हो रही है? क्योंकि अगर सपा बसपा ब्राह्मण सम्मेलन कर रही है तो BJP पिछड़ा वर्ग सम्मेलन कर रही है।
BJP सिर्फ एक वर्ग का सम्मेलन करने नहीं जा रही है। BJP आने वाले समय में हर वर्ग का सम्मेलन करेगी, चाहे वो पिछड़ा वर्ग हो, स्वर्ण समाज हो या फिर हमारा अनुसूचित समाज हो। पूरे प्रदेश देश में अगर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश ही एक ऐसा प्रदेश है जहां पर सबसे ज़्यादा टीकाकरण भी हुआ है। तो ये सब श्रेय आदरणीय मुख्यमंत्री योगी जी को जाता है प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में। विरोधियों के पास कोई मुद्दा ना होने की वजह से वो इस पर भी राजनीति कर रहे हैं और जो मुझे लगता है कि ऐसे समय पर राजनीति नहीं करनी चाहिए।
वक्त देने के लिए शुक्रिया। कैमरा पर्सन कमल के साथ ममता चतुर्वेदी, Jantantra tv, दिल्ली।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.